हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा दसवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर फाइव समझाऊँगी, जिसकी डेट थी मेरे पास फिफ्टींथ जुलाई 2020। आज की वर्कशीट में हम बहुपदों के शून्यांकों का ज्यामितीय अर्थ ये जानेंगे, ठीक है, मतलब geometrical meaning of a zeros of a polynomial, ठीक है ना। तो देखो, सबसे पहली बात बहुपद क्या है। चर व अंकों को, अंकों के एक से अधिक पदों का बीजय व्यंजक, ठीक है। बहुपद होता क्या है, देखो जैसे कि आपके पास जो यहाँ पर बहुपद के शून्यांक होते हैं, अगर हम यहाँ देखें, जैसे कि आपको एक ये बहुपद दे रखा है, ये दे रखा है, ठीक है, तो बहुपद की घात आपसे यहाँ पर कह रहा है, ठीक है। बहुपद अगर मैं देखूँ ना तो इसमें होता है, इस फॉर्म में होता है हमारे पास बहुपद, ठीक है ना। तो इसमें क्या है देखो, अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पर जो ये है x, जिनका मान हमको निकालना है, है ना, तो ये इनसे मिलके बना है ये बहुपद, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपसे कह रहा है बहुपद की घात, बहुपद की घात होती क्या है, तो जो सबसे बड़ी अंक, सब चर की सबसे बड़ी घात, जैसे अगर आप ये बहुपद देखो, ये है ना आपके पास बहुपद, तो देखो इसमें यहाँ पर x पे जो घात है वो चार है और यहाँ पर जो x पे घात है वो तीन है, तो कौन सी बड़ी है, चार वाली, चार वाली बड़ी है ना, तो इसका मतलब वो क्या हो जाएगी, बहुपद की घात हो जाएगी। तो जब भी आपको एक बहुपद दे रखा हो और आपसे पूछ रहा हो कि बहुपद की घात बताओ, तो जो सबसे बड़ी घात होती है ना वही बहुपद की घात होती है, ठीक है। अब वो आपसे कह रहा है बहुपद के शून्यांक, शून्यांक का मतलब क्या है यहाँ पर, चार संख्या के जिस मान से बहुपद का मान जीरो हो जाए, वो संख्या जिससे एक बहुपद का मान जीरो हो जाए। जैसे कि अगर मैं आपके पास एक बहुपद यहाँ पर लूं x प्लस टू, जरूरी नहीं है कि बहुपद इसी फॉर्म में हो, ठीक है ना। ये तो जब आपको ये जो है आपके पास ये पॉलिनोमियल, ये तब आएगा ये जब आपको बनाने को कहेगा कि बहुपद आप बनाओ, ठीक है। अब देखो मान लेते हैं कि हमारे पास जो है बहुपद ये है, अब मैं आपसे कहूं कि इसके शून्यांक क्या होंगे, तो जिससे भी इसका मान जीरो हो जाए वो इसका शून्यांक बन जाएगा। तो आप क्या करो, इसको ही जीरो के इक्वल रख दो, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर ये माइनस प्लस का टू है, उधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो इसका शून्यांक आ गया माइनस टू, ये रहा, ठीक है। तो इसका मतलब अब जब आप इसमें माइनस टू रखोगे x की जगह, तो क्या ये जीरो बन रहा है? बिल्कुल, ये तो कट गया और जीरो हो गया, तो ये हो गया बहुपद का शून्यांक।
ठीक है, अब आपसे कह रहा है कि ग्राफ पर क्या क्या होता है। देखो यहाँ पर, जैसे कि अगर मैं ये ग्राफ बना लूं एक, तो इसमें चार चतुर्थांश होते हैं। ये पहला होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा होता है और ये चौथा होता है। पहले चतुर्थांश में x और y दोनों ही प्लस के होते हैं। दूसरे चतुर्थांश में x जो है वो माइनस का होता है और y जो है वो प्लस का होता है। ऐसा क्यों? देखो ये जो y है ये प्लस का है और जो ये x है ये माइनस का है, है ना, तो ये दूसरा चतुर्थांश है। अब आ जाओ तीसरे चतुर्थांश में, ये दोनों जिनको मैं डार्क कर रही हूँ, तो x भी माइनस का है और ये नीचे वाला y होता है, है ना, ये भी माइनस का है, तो दोनों ही माइनस के होते हैं। इसके निर्देशांक दोनों ही माइनस के होते हैं। ठीक है, अब चौथे में आओ तो ये जो आपके पास x है ये तो प्लस का है, पर ये वाला जो y है ये माइनस का है, तो इसमें जो x है वो प्लस का होता है और y है जो वो माइनस का होता है। ठीक है, एक चीज आप हमेशा याद रखिएगा कि जो पहले वाला ये चिन्ह है ये x के लिए होता है और दूसरे वाला y के लिए होता है। निर्देशांक में पहले x लिखते हैं फिर y लिखते हैं। ठीक है, तो आपको पता चल गया कि क्या क्या होता है इसके अंदर। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पर आपको कह रहा है कि एक बहुपद आपको दे रखा है, आपसे कह रहा है इसकी घात बताओ। तो अभी हमने किया था कि बहुपद की घात क्या होती है, जो सबसे बड़ी घात है, तो इसमें देखो सबसे बड़ी घात कौन सी है, फोर, तो इसका मतलब यही मेरी बहुपद की घात। ठीक है, अब यहाँ पर कह रहे हैं शून्यांक बताओ इसके, तो अभी हमने क्या था कि अगर हम इसको जीरो के इक्वल रख दे तो इसके शून्यांक निकल जाएगा, तो ये प्लस का फाइव है तो इधर आके माइनस का फाइव हो गया, तो इसका शून्यांक क्या आ गया, माइनस फाइव। ठीक है ना, चलिए आगे देखते हैं। आगे आपसे कह रहे हैं यहाँ पर y is equal to P x शून्यांक ज्ञात करने के लिए, देखो आपको ये ग्राफ दे रखा है और कह रहा है इससे हम कैसे शून्यांक को ज्ञात कर सकते हैं। देखो y is equal to zero कब होगा, जब x अक्ष पर होता है, है ना, x पे जहां ये x है इस पे हर जगह पे y जो है वो जीरो के इक्वल होता है। उसी तरीके से जो ये y है इस पे हर जगह पे x जीरो होता है। ठीक है, तो अब कह रहा है इस बहुपद में तीन शून्यांक है, बहुपद का आलेख x पद अक्ष को तीन बिंदुओं पर छू रहा है। कैसे पता चला कि इसमें तीन शून्यांक है, हमने तो बिल्कुल निकाला ही नहीं जीरो के इक्वल रख के। तो देखो ग्राफ से कैसे पता चलता है, एक ये रहा, जहां पर भी ये x पे टच कर रहा है ये ग्राफ, उतने शून्यांक होंगे जितनी बार भी टच कर रहा होगा। तो देखो तीन बार ये टच कर रहा है, कर रहा है ना तीन बार टच, तो इसका मतलब इसके कितने शून्यांक है, तीन। अगर दो बार टच करेगा तो दो हो जाएंगे। ठीक है ना, ऐसे ही आपको नीचे भी देखो यहाँ पर ये कई सारे ग्राफ दे रखे हैं और आपसे यही पूछ रहा है कि शून्यांकों पर गोला लगाइए और उनकी संख्या लिखिए। तो गोला, अगर मैं गोला लगाऊं जहां ये एक्स को टच कर रहे हैं ना, आप वहां पर गोला लगा दो बस, और कुछ नहीं करना आपको। लगा दिया आपने सब जगह ये गोले। अब आपको क्या करना है, शून्यांकों की संख्या लिखनी है। ठीक है, तो इसमें कितना शून्यांक है, इसमें सिर्फ एक ही शून्यांक है।
इसमें कितने हैं? दो, क्योंकि दो जगह गोला लगा है, ठीक है ना। इसमें कितने हैं? एक, क्योंकि यहाँ पर ये एक्स पे एक ही जगह टच कर रहा है। इसमें कितने हैं? दो, तो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो अब आपको पता चल गया कि अगर आपको ग्राफ दे रखा हो तो आप उससे भी शून्यांक निकाल सकते हैं। और ये आपका चैप्टर नंबर टू है, एक्सरसाइज टू पॉइंट वन है, ठीक है। ये पूरा चैप्टर मैंने आपको सॉल्व करवा रखा है एनसीईआरटी से। तो मैं जो एनसीईआरटी के जो चैप्टर्स की एक्सरसाइज मैंने आपको कराई है उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। पूरी एक्सरसाइज में उसमें ये ग्राफ ही बने हुए हैं, उसमें आपको शून्यांक बताने हैं, ठीक है ना। तो ये छोटी सी वर्कशीट थी आज हमारे पास, वर्कशीट नंबर फाइव। अब वर्कशीट नंबर सिक्स जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.